जय Jinendra, welcome back to the Bakers Town. आज हम बनाएंगे oreo pops and chocolate roll. तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे oreo pops. Oreo pops के लिए मैंने लिया है यहाँ पर डार्क चॉकलेट कंपाउंड। यहाँ पर मैंने कोलेट का डार्क कंपाउंड लिया है। उसके बाद हम लेंगे मिल्क और साथ ही लेंगे हम ओरियो। यहाँ मैंने एक पैकेट ओरियो लिया है जिसमें फाइव पीस है। अब यहाँ हम इनके छोटे छोटे पीसेस करेंगे। पीसेस करने के बाद हम इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। मिक्सर में ग्राइंड कर लिया है और इसका बिल्कुल मैंने फाइन पाउडर बनाया है। अब हम इसमें यहाँ ऐड करेंगे मिल्क। मिल्क को थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे। यहाँ मैंने एक साथ ही मिल्क को ऐड कर लिया है, बाकी आप थोड़ी थोड़ा करके इसमें मिल्क को ऐड करें। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये बिल्कुल रेडी है, तो हम इसे 10 मिनट के लिए रूम टेम्परेचर पर ही सेट होने के लिए रखेंगे। आप देख सकते हैं हमारा डो सेट हो चुका है। अब हम थोड़ा डो लेंगे और उसे राउंड शेप देंगे। मैं यहाँ पॉप्स बना रही हूँ इसलिए राउंड शेप दे रही हूँ। आप चाहें तो अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप दे सकते हैं। बस इसी तरह शेप देकर हम सारे डो के पॉप्स बना लेंगे। पॉप्स रेडी है, तो अब हम इन्हें 15 से 20 मिनट के लिए फ्रीज़ में सेट होने के लिए रखेंगे और ध्यान रखिएगा फ्रीज़ में रखें, फ्रीज़र में नहीं। डार्क चॉकलेट कंपाउंड को मैंने यहाँ मेल्ट कर लिया है। मेल्ट करने के बाद हमारे पॉप्स सेट हो चुके हैं। अब हम उन्हें चॉकलेट में डीप करेंगे। फॉक की हेल्प से हम इन्हें बाहर निकाल लेंगे। इसी तरह से हम बाकी पॉप्स को भी चॉकलेट में डीप कर लेंगे। और ध्यान रखें कि चॉकलेट में डीप करने वाली प्रोसेस हमेशा पॉप्स को पहले फ्रिज में सेट करें, उसके बाद ही डीप करें इन्हें चॉकलेट में। सभी पॉप्स को चॉकलेट में डीप करने के बाद हम फिर से इसे 10 मिनट के लिए फ्रीज़ में सेट होने के लिए रखेंगे। फ्रीज़ में रखें, फ्रीज़र में नहीं। पॉप सेट होते हैं तब तक हम स्टार्ट करते हैं chocolate rolls. Chocolate rolls के लिए हमें चाहिएगा डार्क कंपाउंड। वही मैंने कोलेट का डार्क कंपाउंड लिया है। सेकेंड इंग्रेडिएंट हमारा रहेगा मैरीगोल्ड बिस्किट और थर्ड थर्ड इंग्रेडिएंट हमारा रहेगा गनाश। यहाँ मैंने डार्क चॉकलेट गनाश लिया है। यहाँ मैंने दो पैकेट मैरीगोल्ड बिस्किट के लिए हैं। इसे भी हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। मिक्सर में ग्राइंड कर लिया है और यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने इसका फाइन पाउडर नहीं किया है, इसे हल्का सा दरदरा ही मैंने यहाँ रखा है।
अब हम इसमें ऐड करेंगे गनाश। बाउल में मैंने आपको जितना गनाश बताया था वो सारा ही गनाश हम इसमें ऐड कर देंगे। गनाश ऐड करने के बाद अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गनाश अब इसमें अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसका अच्छे से एक डो तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा डो अब बिल्कुल रेडी है। हम chocolate rolls बना रहे हैं, इसलिए इस डो से हम छोटे-छोटे रोल्स बना लेंगे। मैं यहाँ रोल्स बना रही हूँ, आप अपने मन के अकॉर्डिंग कोई भी शेप दे सकते हैं। इसी तरह से हम बाकी के बने डो के भी रोल्स रेडी करेंगे। सभी रोल्स रेडी करने के बाद हम इन्हें भी 15 से 20 मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। फ्रिज में रखे, फ्रीज़र में नहीं। ये रोल्स आप देख सकते हैं फ्रिज में सेट हो चुके हैं। अब हम इन्हें चॉकलेट में डिप करेंगे और चॉकलेट में डिप करने के बाद फिर से 10 मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रखेंगे। oreo pops जो हमने फ्रिज में सेट होने के लिए रखे थे ये सेट हो चुके हैं। अब हम नाइफ़ की हेल्प से जितना भी ये चॉकलेट का एक्स्ट्रा पार्ट है वो निकाल देंगे और इसे एक जैसे शेप में करेंगे। इसी तरह से हम बाकी चॉकलेट्स को भी एक जैसे शेप में कर लेंगे। अब इन पॉप्स और रोल्स की गार्निशिंग करेंगे, जिसके लिए हम ऊपर से मेल्टेड चॉकलेट डालेंगे। गार्निशिंग करने के बाद आप फिर से दो मिनट के लिए फ्रिज में इसे सेट होने के लिए रखें। फिर ये हमारी चॉकलेट्स बिल्कुल रेडी रहेगी और आप भी ट्राई कीजिए। और अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।